होप कि मोशन इन स्ट्रेट लाइन का लेक्चर नंबर वन आपको बहुत ज्यादा पसंद आया होगा। और आज हम लोग पढ़ेंगे डिफरेंशिएशन। पहले डिफरेंशिएशन समझ लेंगे, उसके बाद इंटीग्रेशन समझ लेंगे, उसके बाद फिर हम लोग अपना motion in straight line continue करेंगे। क्यों? क्योंकि अब जो मोशन इन स्ट्रेट लाइन आने वाला है उसमें डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का बहुत ज्यादा यूज आएगा। जितना यूज आएगा पूरा डिफरेंशिएशन पूरा इंटीग्रेशन पढ़ा दूंगा। जो जो बोलूंगा अच्छे से नोट्स बनाते जाना, याद रखना hand written notes are the best notes, ठीक है। NEET पॉइंट ऑफ व्यू से जितना भी इंपॉर्टेंट है डिफरेंशिएशन सिखा दूंगा, इंटीग्रेशन सिखा दूंगा, आपको पूरी मैथमेटिक्स नहीं पढ़नी है। तो चलो स्टार्ट करते हैं डिफरेंशिएशन। सबसे पहले देखो कि डिफरेंशिएशन का मतलब होता क्या है, मतलब इसको कैसे डिनोट करते हैं। अगर मान लो कहीं भी d बाई डी एक्स लिखा हो, ठीक है, तो समझ जाना कि तुमको क्या करना है, तुमको डिफरेंशिएशन करना है। क्या करना है तुमको? डिफरेंशिएशन करना है। ऊपर भी d रहेगा, नीचे भी d रहेगा। जरूरी नहीं है कि इसके साथ x लिखा हो, इसके साथ कुछ भी हो सकता है, कोई भी अल्फाबेट हो सकता है। इस पॉइंट को नोट करना, यहां पे एनी अल्फाबेट हो सकता है। मैंने बस समझाने के लिए तुम्हें यहां पे क्या लिखा है, x लिखा हुआ है। बात आई समझ में? हाँ सर, बात, बात आई समझ में। जैसे मान लो अगर y is equal to f x, तुम्हारे पास कोई फंक्शन है, बाप रे बाप, फंक्शन क्या होता है सर? इतना समझो कि f ऑफ x का मतलब, इसको क्या पढ़ते हैं, f of x। f of x का मतलब क्या होता है कि यहां पे ऐसी कोई चीज होगी जो कि x के टर्म्स में बस लिखी होगी। जैसे वो x स्क्वायर प्लस टू हो, चाहे x cube plus three x square हो, तो ये क्या कहलाएगा, f ऑफ x कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, f ऑफ x कहलाएगा। मतलब सर बस इतना सा कि मतलब ऐसा कुछ भी लिख दो, बस उसमें x सिर्फ आना चाहिए, सिर्फ x आना चाहिए, ठीक है ना। बिल्कुल हाँ, बिल्कुल हाँ, समझे। अगर मैं बोलूं कि बताओ ये x स्क्वायर प्लस y, ये तुम्हारा fx है क्या? नहीं, ये fx तुम्हारा नहीं है। कैसे समझ में आया सर? आपने बताया मुझे कि ये ब्रैकेट के अंदर वहां में जो x लिखा हुआ है ना वो पूरे टर्म में आना चाहिए। देखो यहाँ पे x स्क्वायर आया, यहाँ पे y आया है, इसलिए ये f ऑफ x नहीं है। तो इसका मतलब क्या होता है कि ऐसा कुछ भी लिख दो, ऐसा कुछ भी लिख दो जिसमें कि सिर्फ x वाले टर्म्स आए। अब इसमें देखो सर बोलो सर इसमें x वाले टर्म्स तो नहीं आए, यहाँ तो x स्क्वायर प्लस टू। अरे भाई इसके साथ x का पावर जीरो लिख सकते हो ना, क्योंकि किसी की का पावर भी जीरो क्या होती है, वन होती है। नहीं पता है तो जान लो। अगर मैं बोलूं आपको टू का पावर जीरो तो वन होगा, थ्री का पावर जीरो तो वन होगा। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। चलो सर हम डिफरेंशिएशन को कैसे डिनोट करते हैं उतना तो हम समझ गए सर, क्वेश्चन कैसे करेंगे, अप्लाई कैसे करना है वो बताओ सर। देखो मान लो तुम्हारे पास दिया हुआ है y is equal to, समझना Y is equal to x square plus three x, मान लो तुम्हारे पास दिया हुआ है, और तुमसे बोलेगा कि तुम dy by d x find करो। क्या करो? dy by d x find करो। तो देखो जो डिनोमिनेटर में dx लिखा होगा ना, उस d के साथ जो भी है, जैसे यहां पे d के साथ क्या है, यहां पे d के साथ तुम्हारे पास x है, देखो d के साथ तुम्हारे पास x है, ठीक है। तो अगर d के साथ तुम्हारे पास x है तो ये जो लिखा रहेगा उस वाले वेरिएबल को क्या करना है, डिफरेंशिएट करना। पहले बेसिक समझो, सब कुछ समझाऊंगा। क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है। और ये जो y लिखा होगा इस y की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन होगी। जैसे यहां पे y की वैल्यू गिवन है x square plus three x, तो इस y को हटाकर तुम x square plus three x लिख सकते हो। मतलब d by d x, ये d मल्टीप्लीकेशन में नहीं है, d का मतलब होता है डिफरेंशिएट, ठीक है ना। D by d x लिख दो और y की वैल्यू लिख दो, कितनी है, x square plus three x लिख दो। तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो। इसका मतलब क्या होगा, इसको आप कैसे रीड करोगे, d से differentiate x square plus three x with respect to x। क्या पढ़ोगे, विद रिस्पेक्ट टू x। बस बोलने का तरीका है, ठीक है। अच्छा सर इतनी बात समझ में आती है, मतलब सर आप ये बोल रहे हो कि अगर मैं simply d y by d x लिखूं तो इसको मैं क्या पढ़ूंगा, इसको मैं पढ़ सकता हूं, देखो बहुत तरीके से। D से डेरिवेटिव भी होता है, क्या डेरिवेटिव भी बोलते हैं या फिर डिफरेंशिएट बोलते हैं, दोनों का मतलब सेम होता है। डेरिवेटिव बोल लो चाहे डिफरेंशिएट बोल लो, दोनों का मतलब क्या होता है, सेम होता है। Derivative of y with respect to x, इसको रीड करते हैं, या फिर इसको बोल सकते हैं differentiate y with respect to x। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। ये तो क्या समझना है सर, बस याद रखना है कि इसको ऐसे पढ़ा जाता है, ठीक है। अच्छा अब देखो डिफरेंशिएट करने के कुछ रूल्स होते हैं, जो बेसिक रूल्स है ना वो बस आपको NEET पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है। सबसे पहला रूल देखो, सारे रूल्स याद आपको करने होंगे। मान लो d बाई डी एक्स है तुम्हारे पास और यहां पे है x का पावर n, और यहां पे जो n है वो क्या है, एक इंटीजर है। क्या है तुम्हारे पास, एक इंटीजर है। तो इसकी जो वैल्यू होती है वो होती है n इंटू एक्स का पावर n माइनस वन, ठीक है सर। जैसे मान लो तुम्हारे पास हो एग्जाम्पल के तौर पे कि d बाई डी एक्स और यहां पे लिखा हो एक्स स्क्वायर, बोलोगे सर ये तो कुछ ऐसा ही दिख रहा है, d बाई डी एक्स भी है, ठीक है, x का पावर n, n को इंटीजर होना चाहिए तो x का पावर में यहाँ पे 2 भी है सर, वाह मजा आ जाएगा सर। बस इतना ध्यान रखना कि यहाँ पे जो x है ठीक है, यहाँ पे जो, यहाँ पे अगर x है तो यहाँ पर भी x ही होना चाहिए। अगर कुछ और हो गया, मान लो y हो गया, तो उसके कुछ और रूल्स होते हैं जो आगे मैं बताऊंगा, ठीक है। तो सर यहां भी x है और यहां भी x है, सर ये x का पावर n के फॉर्म में भी है, ठीक है। सर इसका फॉर्मूला क्या होता है, n मल्टीप्लाई हो जाता पहले, मतलब n मल्टीप्लाई हो जाता है, तो n यहाँ पे कितना है, टू है, तो टू मल्टीप्लाई हो गया। फिर क्या लिखेंगे सर, x का x लिखेंगे, फिर क्या करेंगे, n में से माइनस वन कर देंगे, तो यहाँ पे n कितना है, टू है, तो यहाँ पे टू माइनस वन लिख दिया, टू माइनस वन कितना हो गया, वन हो गया, तो इसका डिफरेंशिएशन टू हो, टू एक्स हो गया। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। अब बताओ कि अगर मैं बोलूं तुम्हारे पास क्वेश्चन है d by d x x square plus two, क्या ये तुम फॉर्मूला लगा सकते हो? नहीं, ये फॉर्मूला तुम नहीं लगा सकते हो। क्यों? क्योंकि तुमको सिर्फ x का पावर n पता है। देखो तुमको सिर्फ x का पावर n पता है, यहां पे x स्क्वायर प्लस टू लिखा हुआ है तो ज्यादा लिखा हुआ है यहां पर, तो आप ये फॉर्मूला डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते हो, ठीक है। लेकिन जो डिफरेंशिएशन का एक दूसरा रूल होता है वो ये बोलता है कि d बाई डी एक्स हो और यहां पे क्या हो, u plus v plus w plus dash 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 कुछ भी रहे, तो इस d बाई डी एक्स को अंदर घुसा सकते हो। मतलब कि देखो यहाँ पे प्लस है हर जगह, मल्टीप्लीकेशन नहीं है, क्या है, प्लस है, तो आप इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो d u by d x. देखो u को इस एक बार इसके साथ लिखे फिर प्लस लगा देंगे हम, फिर v को इसके साथ एक बार लिखेंगे फिर dv by D x, फिर प्लस लगा देंगे फिर dw by D x, फिर प्लस लगा देंगे फिर डैश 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 जो भी आगे होगा। तो उसी तरीके से अगर तुम इसको देखोगे, इसको देखोगे तो ये इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो, देखो d by d x of x square plus two, तो सर ने बताया था कि सबसे पहले तो यहाँ पे x है तो यहाँ भी x होना चाहिए, तो यहाँ पे x मिल गया सर। क्या ये x का पावर n है? नहीं, x का पावर n नहीं है सर, ये प्लस के साथ लिखा हुआ है कुछ, तो अगर प्लस के साथ लिखा होता है कुछ तो सर ने बताया था अपने सेकंड पॉइंट में कि इसको आप अलग अलग करके लिख सकते हो, ठीक है। तो अलग अलग करके लिख दो d बाई डी एक्स और एक्स स्क्वायर एक बार इसके साथ लिखो, फिर क्या लिखो, प्लस लिख दो, यहां प्लस लिख दो, फिर क्या लिख दो, d बाई डी एक्स, फिर इसके साथ लिख दो टू। अब देखो one comma two comma three comma four five minus one root two root three, जितने भी नंबर्स होते हैं ना वो क्या होते हैं, कॉन्स्टेंट्स होते हैं, और कॉन्स्टेंट्स को मैथमेटिकली जनरली सी से दिखाया जाता है, ठीक है। किसी भी किसी भी किसी भी कांस्टेंट का जो डिफरेंशिएशन होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। लिखना सी क्या है, कांस्टेंट है, मतलब कि कोई भी अगर नंबर हो तो, तो यहां पे अगर तुमको नंबर का डिफरेंशिएशन करना है तो इसका डिफरेंशिएशन कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा रूल के हिसाब से। सर बात आई समझ में, ठीक है। इसका क्या होगा, ये देखो, ये लिखो इसके हिसाब से, तो ये हो जाएगा, अभी अभी तुम एक्स स्क्वायर का निकाल चुके हो तो तुम्हारे पास हो जाएगा टू एक्स। तो कभी भी प्लस में अगर अलग अलग चीजें लिखी हो तो क्या करना है, उसको अलग अलग करके डिफरेंशिएट करना हो। याद रखना अगर प्लस और माइनस में रहे तभी करोगे, लिख लेना प्लस, या फिर अगर माइनस में रहे तब भी तुम कर सकते हो। जैसे मैं तुमको बोलूं कि मान लो तुमको इसको डिफ्रेंशिएट करना है, d by d x x cube minus three x square plus two, इसको तुमको डिफ्रेंशिएट करना है। सबसे पहले देखो यहां पर x है तो यहां भी x है, ठीक है, यहां भी x है कि नहीं, हाँ है, यहाँ x का पावर जीरो लेकिन छुपा हुआ है, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। क्या ये x का पावर n है? नहीं, ये x का पावर n नहीं है, क्योंकि यहाँ पे माइनस प्लस लगा हुआ है साथ में साथ, ठीक है। यहाँ पे तो बस सिंपली x का पावर n का फॉर्मूला हमको पता है, लेकिन सर ने बताया था कि अगर माइनस और प्लस लगा देंगे ना तो इसको अलग अलग करके लिख सकते हैं भाई। तो बोलोगे सर हम इसको अलग अलग कर देते हैं, d by d x x cube, फिर सर ने बताया था, फिर क्या लिखेंगे माइनस, ठीक है, फिर इसको अलग अलग लिख दिए d बाई डी एक्स और ये हो गया थ्री एक्स स्क्वायर, ठीक है, बात आई समझ में सर। फिर यहाँ पे प्लस लिख देंगे सर, फिर क्या लिखेंगे d by d x of two, इतनी बात हमको सर समझ में आ जाती है। मतलब माइनस और प्लस हो तो आप अलग अलग करके लिख सकते हो अलग अलग टर्म्स को। टर्म्स क्या होते हैं? अरे भाई जैसे x square plus two x plus three है तो इसका ये एक टर्म हुआ, ये इसका टर्म हुआ टू एक्स थ्री इसका टर्म हुआ, तो टर्म्स को तुम अलग अलग करके लिख सकते हो अगर वो माइनस और प्लस से सेपरेटेड है तो। सर बात आई समझ में। इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा सर, लगाते हैं, इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, एन एक्स एन का n x n minus one, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, देखो इसके हिसाब से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three x three minus one हो जाएगा, ठीक है, एन को मल्टीप्लाई कर दिया वो नीचे में, ठीक है, एक्स और थ्री माइनस वन, बिल्कुल सही। अब सर यहाँ पे x का पावर n से कंपेयर करेंगे तो सर यहाँ पे थ्री, इसके आगे तो कोई नंबर मल्टीप्लीकेशन नहीं है, तो क्या करेंगे सर, फिर से एक रूल सीखो। देखो अगर मान लो d by d x c x का पावर n रहे यहां पर, ठीक है, तो अगर कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा होता है, अभी मैंने बताया कि c मतलब कांस्टेंट मतलब कोई भी नंबर, अगर कांस्टेंट मल्टीप्लाई होता है तो आप d बाई डी एक्स इसके बाहर लिख सकते हो, इसको आप ऐसे करके लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे कांस्टेंट मल्टीप्लाई हुआ है क्या, थ्री, तो इस थ्री को आप बाहर लिख सकते हो d बाई डी एक्स, मतलब minus three d by d x of x square plus ये देखो टू है कांस्टेंट है, तो इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो बस हो गया, ये जीरो हो गया तुम्हारे पास। इसको सिंप्लीफाई कर दो, ये कितना आ रहा है देखो थ्री एक्स स्क्वायर आ रहा है माइनस थ्री, और ये एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, कितना हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, तो ये कितना हुआ three x square minus six x हो गया। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। तो ऐसे डिफ्रेंशिएट किया जाता है, क्या किया जाता है, ऐसे डिफ्रेंशिएट किया जाता है। अब कुछ और रूल समझो, अब कुछ और रूल समझो, कुछ मोर इंपॉर्टेंट फॉर्मूले समझो। सबसे पहले तो आपको इतने फॉर्मूले याद ही होने चाहिए, x का पावर n, ठीक है, c को आप बाहर निकाल सकते हो, मतलब कोई कांस्टेंट रहे, अगर कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है तब तब बाहर निकालना, नहीं तो ये नहीं कि माइनस प्लस से बाहर निकाल दिए ना भाई, माइनस प्लस होगा तो सेपरेट करके लिख सकते हो। अगर कोई कांस्टेंट x के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो तो उस कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हो, ठीक है, इतनी बात समझ में आई सर। अब कुछ डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले और याद रखो, d by d x of sine x क्या होता है तुम्हारे पास, कॉस एक्स होता है, ठीक है। D by d x of cos x तुम्हारे पास क्या होता है, ये होता है minus sine x. D by d x of tan x तुम्हारा क्या होता है, तुम्हारे पास होता है सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। D by d x of sec x तुम्हारे पास क्या होता है, सेक एक्स टेन एक्स। यहां पे ध्यान देने की बात क्या है कि यहां पर अगर x है तो यहां भी बस x ही है। अगर ये x के अलावा कुछ और हो जाएगा, x प्लस थ्री मान लो यहां पर हो गया, sin x प्लस थ्री, तो ये फॉर्मूला अप्लीकेबल नहीं होगा, उसके कुछ और दूसरे फॉर्मूले होते हैं, वो भी मैं आगे सिखाऊंगा। यहां पर x है तो यहां भी बस x ही होना चाहिए, यहां पर x है तो यहां भी बस x ही होना चाहिए, यहां पर अगर x है तो यहां भी x और यहां भी x ही होना चाहिए, ठीक है। देखो बात समझ में आई? हाँ सर बात समझ में हमें आ गई, ठीक है। अच्छा सर इतने फॉर्मूले, दो फॉर्मूले और याद करो, पांचवा छठवां। D by d x of cot x is equal to होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। छठवां d by d x of cosec x तुम्हारा जो होता है वो होता है तुम्हारे पास minus cot x into cosec x. Dot product मत समझ लेना, अरे भाई दो स्केलर में मल्टीप्लाई कर रहे हो तो डॉट प्रोडक्ट कहां से आएगा, ये मल्टीप्लीकेशन है, ठीक है। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में, ठीक है। इतनी बात अगर समझ में आ गई तो चलो इसको डिफ्रेंशिएट करो तो d by d x of sine x plus four x square. तो सर ने बताया था कि अगर दो टर्म्स प्लस से सेपरेटेड हो तो दोनों को अलग अलग करके आप लिख सकते हो। तो अलग अलग करके सबसे पहले लिख लो d by d x of sine x plus d by d x of four x square, अलग करके लिख लिया सर। अब सर यहाँ पे कुछ और हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बिल्कुल। देखो यहाँ पे फोर इससे मल्टीप्लाई हो रहा है तो इसको आप बाहर करके लिख सकते हो, मतलब इसको आप क्या लिख सकते हो, फोर और ये एक्स स्क्वायर लिख सकते हो। हाँ सर, अब ये यहां भी एक्स है सर और यहां भी एक्स है सर, मतलब इसका डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, कॉस एक्स हो जाएगा, प्लस फोर का फोर लिख दो और एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करो एक्स का पावर एन वाले रूल से, तो देखो कितना आ जाएगा तुम्हारे पास, टू एक्स आ जाएगा। ये तुम्हारा कितना हो गया, cos x plus four two जा एट एक्स। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। यार देखो ड्रॉपर बैच है तो सारी चीजें बेसिक से तो लेके चल ही रहा हूं, लेकिन थोड़ा बहुत तो यार ज्यादा मेहनत करना ही पड़ेगा आपको, ठीक है ना। तो हिम्मत मत हारना, मेहनत करते रहना। सर इतनी बात समझ में हमको आ जाती है। अब जरा बताओ कि अगर मैं बोलूं, क्वेश्चन दूं आपको कि d by d x of आपको साइन एक्स प्लस थ्री निकालना है, बोलोगे सर ये प्लस से सेपरेटेड है तो अलग अलग कर देना। भाई साइन पूरा फंक्शन है, इस साइन के साथ है पूरा x प्लस थ्री, अलग अलग नहीं है। देखो साइन x प्लस थ्री लिखा होता तो ये अलग चीजें हैं, ये साइन x और थ्री अलग अलग टर्म्स हैं, लेकिन ये पूरा एक टर्म ही है क्योंकि ये साइन के साथ x प्लस थ्री ब्रैकेट में लिखा हुआ है, ठीक है। तो यहां पर अगर x है, ठीक है, तो यहां पर भी बस x ही होना चाहिए, तब वो आप फॉर्मूला लगा सकते हो और तब इसको लिख सकते हो cos x प्लस थ्री। ऐसे नहीं लिख देना भाई साहब, ऐसे मत लिख देना, ये गलत हो जाएगा, ऐसे सॉल्व करने का तरीका नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे x है तो यहाँ भी x ही होना चाहिए, यहाँ पे x प्लस थ्री आ गया तो ये रूल अप्लीकेबल नहीं होगा। आई बात समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। तो सर ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे? रुको रुको रुको, अभी समझाता हूं, पहले बोलो झमाझम, ठीक है, क्या बोलो झमाझम। चलो ठीक, देखो अब मैं तुमसे पूछूं जरा कि y is equal to, चलो क्वेश्चन देता हूं, tan x प्लस फोर एक्स का पावर फोर, ये तुमको फाइंड करना, dy by D x बताओ क्या हो जाएगा। बाप रे बाप, dy by D x, अरे सर ने बताया था इसका मतलब होता है differentiation of y with respect to x, मतलब y की जो वैल्यू है यहाँ पे हम लोग पुट कर सकते हैं, पुट कर देते हैं सर, लीजिए सर पुट कर दिए प्यार से, लो भाई पुट हो गया। अगर ये वैल्यू पुट होते हुए आपको दिखाई दे रही है तो अब देखो भाई ये दोनों अलग अलग टर्म्स हैं और दोनों अलग अलग टर्म्स हैं और प्लस से अगर सेपरेटेड हैं तो इसको सर ने बताया था कि अलग अलग लिख सकते हैं। लो भाई लिख दिए, ठीक है लिख दिए। अब यहाँ पे फोर एक्स का पावर फोर है, अब सर यहाँ पे x का पावर n के साथ फोर मल्टीप्लाई हो रहा है तो इस फोर को हम लोग क्या कर सकते हैं, बाहर निकाल सकते हैं। तो इसको सिंप्लीफाई कर दोगे तो ये इस तरीके से कुछ दिखेगा भाई साहब, इस तरीके से कुछ आपको दिखेगा, ठीक है। Tan x यहां भी x है और यहां भी x है, tan x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, sec स्क्वायर x होता है, ठीक है, प्लस फोर का फोर लिख दिया। अब x का पावर n के फॉर्म में है, ये देखो x का पावर n, ठीक है, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, n x n minus one, तो ये जो ऊपर वाला पावर होता है नीचे यहाँ पे मल्टीप्लाई हो जाता है, तो ये कितना हो जाएगा इंटू फोर, और फिर क्या लिखूंगा x का x लिखूंगा और जो n है उसमें से एक माइनस कर दूंगा, तो क्या लिखूंगा यहाँ पे फोर माइनस वन, तो ये तुम्हारा कितना हो गया, ये हो गया तुम्हारा sec square x plus four four sixteen, sixteen x cube. बात आई समझ में? बात आई समझ में? हाँ सर बात आ गई समझ में, ठीक है बात आ गई सर समझ में। अच्छा इतने सारे रूल्स हो गए। अब देखो ये सारे तो प्लस में आ रहे थे, ये सब डिफरेंशिएशन आप कर लोगे और यही सब डिफरेंशिएशन ज्यादा यूज होगा। अगर इतना अभी सीख लिया ना इतना, तो समझ लो कि NEET पॉइंट ऑफ व्यू से जो डिफरेंशिएशन का यूज है आप 90% समझ लीजिए, बस इतना ही, इसलिए घबराना नहीं। अगर कुछ नहीं आता है डिफरेंशिएशन में, बस यहां तक डिफरेंशिएशन करना सीख लेना भाई साहब, तो 90% डिफरेंशिएशन, डिफरेंशिएशन सीख लिए जो NEET में यूज होने वाला है।
याद रखना, ठीक है। चलो अब मान लो मैं तुम्हें दूसरा क्वेश्चन देता हूं और मैं बोलता हूं कि मान लो तुम्हारे पास दिया हुआ है आ, x is equal to t cube plus t square और तुमको dx by dt find करना। बोलो कि बाप रे बाप सर x और t, सर x तो अभी आप तक नीचे बता रहे थे, अब ऊपर आ गया, इस t आ गया। अरे भाई बस मतलब समझो कि बोलना क्या चाहता हूं, दिल के अरमान समझो भाई। बोलना ये चाहता हूं कि इसका, इसको रीड कैसे करोगे, पहले differentiation of x with respect to t, क्या रीड करेंगे, differentiation of x with respect to t। और सर ने बताया था कि जो भी न्यूमरेटर में होगा ये क्वांटिटी उसकी कुछ वैल्यू गिवन होगी। कुछ वैल्यू गिवन है क्या? बिल्कुल वैल्यू गिवन है। देखो यहाँ पे उस वैल्यू को हम लोग यहाँ पे रख देंगे। लो वैल्यू को रख दिए तो ये d बाई डी टी और ये आ गया t cube plus t square, लो रख दिए। अब सर ने बताया था कि अगर डिफरेंशिएशन करना है तो यहाँ पे जो वेरिएबल है यहाँ भी होना चाहिए, नहीं तो कुछ और रूल लगाएंगे। तो देखो कुछ और रूल लगाने की तो अभी जरूरत ही नहीं है, अभी यहाँ t है यहाँ भी t है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ t का x का पावर n नहीं है, x का पावर n के फॉर्म में नहीं है, यहाँ प्लस से सेपरेटेड है। तो प्लस से अगर सेपरेटेड है तो सर इसको हम लोग अलग अलग करके लिख सकते हैं, हमको पता है सर। लिख दिया, लो लिख दिया, ठीक है। अब सर ने पता था x का पावर n का फॉर्मूला, यहां तो t आ गया। अरे भाई साहब जो x का पावर यहाँ पे जो n है वहां पे कुछ भी हो सकता है, वहां पर कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है, मतलब x के जगह कोई भी वेरिएबल हो सकता है, ठीक है। मतलब अगर तुम बोलो y का पावर n तो इसका differentiation n y n minus one हो जाएगा। इसी तरीके से जहां जहां x है वहां बस क्या कर दो, y कर देना है। मान लो यहाँ पे t का पावर n है तो ये कितना हो जाएगा, n t n minus one. Same formula है, जहां पे बस x का जगह आप t लिख दिए तो जहां जहां x है वहां पे क्या कर दो, t लिख दो, जहां पे जहां जहां x है वहां पे क्या लिख दो, y लिख दो। इसको आप क्या लिख दो, a का पावर n, a यहाँ पे वेरिएबल है याद रखना, n तुम्हारा क्या कांस्टेंट है तो क्या हो जाएगा, n a n minus one हो जाएगा। मतलब कि इसके जगह कोई भी वेरिएबल आप यूज करो, वेरिएबल मतलब जिसकी कोई फिक्स वैल्यू क्वेश्चन में ना गिवन हो। देखो यहाँ पे t की कोई फिक्स वैल्यू गिवन है क्या, नहीं गिवन है, तो यहाँ पे x के जगह आप t अगर यूज किए तो जहां जहां x है बस वहां पे t लिख देना है, बस यही ही यही यही बदलाव आएगा। लिख लेना भाई जो जो बोल रहा हूं, self made notes are the best notes, ठीक है। चलो तो सर हमको समझ में आ गया कि कुछ नहीं है सर, ये x का पावर n की तरह ही दिख रहा है, तो x का पावर n की तरह दिख रहा है तो सर इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, यहाँ भी t है सर और यहाँ भी t है सर, ये हो जाएगा पहले ऊपर वाले नंबरवा को मल्टीप्लाई कर दीजिए सर, फिर t और फिर ये 3 और फिर माइनस वन कर दीजिए सर, ये प्लस और t स्क्वायर का कितना हो जाएगा, टू टी हो जाएगा। तो ये आ गया आंसर तुम्हारे पास, ये हो जाएगा three t square plus two t.
Three t square plus two t. आ गई डिफरेंशिएशन समझ में इतनी? हाँ सर समझ में आ गई इतनी, इतनी बात समझ में आ गई तो भाई मजा आ जाएगा आपको। अब देखो अभी तक आप देख रहे थे अगर अगर तुम्हारे पास दो टर्म्स हैं x square plus three x का पावर फाइव, और अगर ये दो टर्म्स प्लस से सेपरेटेड हैं या माइनस से सेपरेटेड हैं तो आप डिफरेंशिएशन जब कर रहे थे तो इसको आप सेपरेट कर पा रहे थे, मतलब अलग अलग करके डिफरेंशिएट कर पा रहे थे। हो सकता है कि दो अलग अलग टर्म्स मल्टीप्लीकेशन में हो, मल्टीप्लीकेशन में हो तो मल्टीप्लीकेशन में जब अगर दो टर्म्स होंगे तो उसका डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे। जैसे मान लो तुम्हारे पास दो टर्म है u और तुम्हारे पास v, और दोनों मल्टीप्लाई कर रहे हैं और उसको तुमको डिफरेंशिएट करना है, ठीक है, तो क्या होगा, पहले फॉर्मूला देखो, सबको समझाऊंगा अच्छे। ये होगा तुम्हारे पास, सबसे पहले u का u लिख दो, ठीक है, फिर v का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में कर दो, मतलब फिर क्या लिख दो dv by dx। अब u लिख चुके तुम तो एक बार v अकेले लिख दो, ठीक है, फिर बच क्या गया, अगर v लिख दिया तो फिर बच गया तुम्हारे पास u, ये तुम लिख दो यहाँ पे du by dx। मतलब क्या सर, क्या दो अगर मल्टीप्लाई हो रहे हो टर्म्स तो उसका डिफरेंशिएशन में अलग अलग नहीं कर सकते, नहीं अलग अलग नहीं कर सकते, उसमें कुछ और रूल हो जाता है। सिर्फ प्लस से अगर सेपरेटेड हो, प्लस से सेपरेटेड हो तब अलग अलग करके डिफरेंशिएट कर सकते हो, लेकिन अगर दो टर्म्स मल्टीप्लाई हो जा रहे हो तो पहले क्या करेंगे, u लिख देंगे एक बार, ठीक है, और v लिख देंगे एक बार, ठीक है। फिर क्या करेंगे, u अगर यहाँ पे लिख दिए तो बच क्या गया, उसका भाई बच गया v, ठीक है, फिर लिख देंगे यहाँ dv by dx, यहाँ पे क्या है ये मल्टीप्लीकेशन में, और बीच में प्लस लगा देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे v लिख दिए तो क्या बच गया, यहाँ पे u और v दोनों था, u और v दोनों था तो u बच गया, तो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में क्या लिख दिए, du by dx लिख दिए। अब हो सकता है कि ये जो दोनों टर्म्स हैं वो डिवाइड भी हो रहे हो, तो d by dx अगर u by v हो रहा हो तो इसका डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, अब एग्जांपल देंगे तो मजा आ जाएगा भाई, ठीक है। देखो कैसे लिखेंगे, v जो नीचे है डिनोमिनेटर में उसका स्क्वायर करो, तो स्क्वायर कर दिए सर v square, फिर जिसका स्क्वायर किए हो पहले लिख लो यहाँ पे v, और यहाँ पे क्या लगा दो, माइनस साइन लगा दो, फिर यहाँ पे क्या लिख दो, u लिख दो, ठीक है। इतना चीज करना है तुमको। अगर यहाँ पे v लिख दिए तो उसके साथ क्या आया हुआ, u आया, तो यहाँ पे लिख दो du by dx। अगर यहाँ पे u लिख दिए तो उसके साथ क्या आया हुआ है, v आया, तो उसका डिफरेंशिएशन लिख दो dv by dx। बन गया फॉर्मूला। ये याद रखने का तरीका है, ठीक है। तो कैसे फॉर्मूले लिखते हैं दोनों मैंने बता दिए, नहीं समझ में आया सर कोई बात नहीं सर, हमको पता है सीखने का तरीका क्या है, एक बार में नहीं समझ में आया तो चार बार देखेंगे सर, लेकिन सीख के रहेंगे और जीत के रहेंगे, ठीक है। बात आ गई सर समझ में। अब सर इसका यूज तो बताओ, फॉर्मूला तो हम सर याद कर लिए, ठीक है, इसका यूज बताओ सर। देखो सबसे पहला इसका क्वेश्चन लेता हूं मैं, जैसे मान लो तुम्हारे पास sine x into Sine x into cos x है तुम्हारे पास, देखो तो ये दोनों अलग अलग टर्म्स हैं, साइन एक्स और कॉस एक्स, ठीक है। तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। याद रखना तुमको सिर्फ डिफरेंशिएशन पता है साइन एक्स का, तुमको सिर्फ डिफरेंशिएशन पता है कॉस एक्स का। तो ये नहीं कि साइन एक्स को यहां कॉस एक्स लिख दिए और कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स लिख दिए, ना भाई। अगर ये दोनों साथ में आ गए तो इसका कुछ और रूल होता है। तुमको अकेले बस साइन एक्स आएगा तब इसका कॉस एक्स होता है, अकेले बस कॉस एक्स आएगा तब माइनस साइन एक्स होता है। इस बात को याद रखना। ये मल्टीप्लाई में हो गया तो सर की बात तो हमको याद आ गई कि दो टर्म्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। तो पहले क्या कर लो, u और v लिख लो, u और v लिख लिए सर, u लिख लिए, चलो तो इसको मान लेते हैं u, इसको मान लेते हैं v, आप किसी को भी मान लो आंसर हुआ तो सेम ही आएगा, ठीक है। तो फिर u और v लिख लेते हैं सर, तो लिख लेते हैं पहले सर sin x लिख लेते हैं और यहाँ पे cos x लिख लेते हैं। फिर सर क्या प्लस में साइन लगाएंगे, प्लस क्या लगाएंगे, साइन लगाएंगे, ठीक है। चलो फिर सर जो दूसरा वाला टर्म बच गया ना उसका डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में करेंगे। चलो दूसरा वाला टर्म बन गया, बच गया तो उसका डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में करेंगे। दूसरा वाला टर्म sin x यहाँ पे लिख दिए तो बच क्या गया cos x, यहाँ क्या लिख देंगे multiplication of d by d x of cos x। यहाँ cos x लिख दिए तो कौन सा टर्म बच गया, sin x वाला बच गया, तो यहाँ डिफरेंशिएशन क्या लिख दोगे, sin x लिख दो, ठीक है। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। तो ये sin x का sin x हो जाएगा और cos x का डिफरेंशिएशन अब पता है तुमको, यहाँ भी x है और यहाँ भी x है, तो तुमको पता है यहाँ भी x हो यहाँ भी x हो, तो डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है, माइनस साइन एक्स हो जाता है। तो लिख देंगे यहाँ पे minus sine x plus plus plus, ठीक है। ये क्या हो जाएगा cos x, और d by d x of sine x कितना होता है, cos x होता है। ये तुम्हारा cos x into cos x कितना हो गया, cos स्क्वायर x हो गया, और ये माइनस साइन स्क्वायर x हो गया। ये हुआ इसका डिफरेंशिएशन। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। क्या सिखाए हो सर, बस इतना ही समझना है NEET पॉइंट ऑफ व्यू से, मैथमेटिक्स पूरी नहीं पढ़नी है। अब देखो इस रूल को, इस रूल को सिखाता हूँ। बेसिकली ये जो रूल है ना वो क्वोशेंट रूल कहलाता है। क्या कहलाता है, क्वोशेंट रूल। डिफरेंशिएशन का क्वोशेंट रूल नाम दे दिया गया है भाई, जैसे अपने ठोनू मोनू सोनू भाई हैं। और इसको क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट रूल। प्रोडक्ट रूल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये दोनों टर्म्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं। क्वोशेंट रूल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये दोनों टर्म्स डिवाइड हो रहे हैं। अब चलो ये रूल को बताता हूं। देखो मान लो तुम्हारे पास एक क्वेश्चन है, y is equal to sin x by x cube। इसका तुमको क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है, मतलब dy by dx निकालना है तुमको। तो dy by dx निकालना मतलब सर ने बताया था कि जो y ऊपर होता है ना, मतलब ऊपर में d के साथ जो भी आता है ना उसके साथ कुछ ना कुछ वैल्यू गिवन होगी, उस वैल्यू को यहाँ पर रख दो। तो इसकी साथ वैल्यू गिवन है यहाँ पर ये, तो इसकी वैल्यू रख दो। तो ये तुम्हारे पास कितना हो जाएगा, d by d x of sine x by x cube लिख दिए सर।
अब सर यहाँ पे देखिए डिवीजन हो रहा है, मतलब ये u by we के फॉर्म में है सर, दो अलग अलग टर्म्स है sin x और x क्यूब, और दोनों क्या हो रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं। सर बात आती है समझ में, सर बात आती है समझ में, दोनों क्या हो रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। अगर वो दोनों डिवाइड हो रहे हैं, अगर वो दोनों डिवाइड हो रहे हैं तो सर हम कौन सा रूल लगाएंगे, क्वोशंट रूल। क्वोशंट रूल में सर आपने क्या बताया था, ठीक है, इसको मैं मान लेता हूं u, इसको मान लेता हूं मैं v, रूल के हिसाब से। तो आपने बताया था सर पहले नीचे v का स्क्वायर लिख दो, तो x क्यूब का स्क्वायर लिख दिए सर, पहले फॉर्मूला लिख लो, ठीक ना, तो v स्क्वायर लिख दिए। फिर सर ने क्या बोला था, जिसका स्क्वायर लिखो यहाँ पे v लिख दो और यहाँ पे फिर u लिख दो, फिर बीच में क्या लगा दो, माइनस साइन लगा दो। फिर u और v तुम्हारे पास दो टर्म्स है, तो v लिख दिया तो इंटू में क्या लिखोगे, du by dx, u लिख दिया तो फिर इंटू में क्या लिखोगे, dv by dx। मतलब क्या u और v तुम्हारा दोनों आना चाहिए, ठीक है। बात आई समझ, समझ में, हाँ बात आई समझ में। अब देखो u और v तुम माने हो, वैल्यू पुट कर दो, तो देखो v किसको माने हो, x क्यूब को माने हो, तो ये x क्यूब का स्क्वायर हो गया। V किसको माने हो, x क्यूब को मानो, तो ये x क्यूब हो गया, into d by d x. U, u की वैल्यू क्या है तुम्हारे पास, sin x है, तो sin x लिख दिया। फिर यहाँ माइनस है तो यहाँ पे माइनस लिख दिया, बात आई समझ में। फिर यहाँ पे u है तो u तुम्हारे पास sin x लिख दिया, into dv by d x, तो dv by dx, तो d by dx, तो v की वैल्यू रखो, v क्या है यहाँ पे x क्यूब हो गया, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट कर लो, तो इसको आप थोड़ी सी सिंप्लीफाई करोगे, थोड़ी सी गलती करके, तो देखो क्या होगा, x क्यूब का स्क्वायर मतलब क्या हो जाएगा, x का पावर सिक्स हो जाएगा, ये x क्यूब हो जाएगा, मल्टीप्लीकेशन ऑफ, यहां भी x है यहां भी x है, तो sin x का डिफरेंशिएशन कितना होता है सर, हमको पता है cos x होता है सर, हम प्यार से लिख दिए। फिर यहाँ माइनस साइन है तो माइनस लिख दिए और यहाँ पे sin x हो गया, और d by d x of x cube, इसका डिफरेंशिएशन अलग से निकाल के देखो तो तुम्हारे पास आ जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। देखो मैं निकाल के दिखाता हूं, ये x का पावर n है ना, तो क्या लगाओगे n x n minus one, तो कितना आ जाएगा three x three minus one, तो ये तुम्हारा कितना हो गया थ्री एक्स स्क्वायर हो गया। तो इसका डिफरेंशिएशन हो गया। याद रखना ये थ्री एक्स स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है भाई, मतलब साइन एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, एक्स के साथ मल्टीप्लाई नहीं हो रहा है। ये टर्म कुछ इस तरीके से है, three x square into sine x. हाँ सर हमको इतना समझ में आता है, तो इस ब्लंडर को मत करना। तो ये हो गया इसका डिफरेंशिएशन का रिजल्ट। एकदम जितना जरूरत है उतना बता रहा हूं ताकि आप 170 प्लस आसानी से टारगेट कर सको 180 में से। कोचिंग में बहुत सारा पढ़ा दिया जाता है, वो मैथमेटिक्स वाले बच्चों के लिए है भाई। NEET पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बस जो एग्जांपल सबको करवा रहा हूं ना उसको बार बार बोल के, अगर डिफरेंशिएशन टफ लगती हो, इंटीग्रेशन टफ लगती हो, तो बस मैं जितने बस तुमको एग्जांपल्स करवा रहा हूं ना और जिस तरीके से समझा रहा हूं, हर एक एग्जाम्पल का बस चार चार बार प्रैक्टिस कर लेना, मजा आ जाएगा कसम से। NEET पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी डिफरेंशिएशन का यूज होगा आप सीख जाओगे। और अगर बहुत वास्ट यूज आता भी है आगे जाकर तो मैं वहीं पे आपको बता दूंगा कि कितना आपको समझना है, बस यकीन करो सर पे, क्योंकि अगर यकीन नहीं करोगे ना भाई तो फिर गालियां ही देते रहोगे।
समझे? अगर आप मेहनत नहीं करोगे और अपने टीचर पे यकीन नहीं करोगे ना, तो आप किसी भी टीचर से पढ़, पढ़ लो, उसमें फॉल्ट आपको हमेशा नजर आएगा। नहीं सर हम समझते हैं, हम सर आपके स्टूडेंट हैं, ठीक है। चलो सर इतना समझ में आ गया क्वोशेंट रूल क्या होता है और प्रोडक्ट रूल क्या होता है, ठीक है। चलो सर इतनी बात हमको समझ में आ गई है। अब सर हमें बताओ, एक चेन रूल हम लोग पढ़े सर, वो चेन रूल में बड़ा कंफ्यूज रहते हैं। सर चेन रूल क्या होता है? देखो इसका कोई फॉर्मूला और नहीं बताऊंगा, मैं अपने तरीके से आपको बताऊंगा कि कैसे क्या होता है चेन रूल, ठीक है। जैसे मान लो तुमको y is equal to sine x plus three दिया हो और इसका तुमको dy by D x निकालना हो, तो सर ने बताया था इतना तो आप लिख लोगे sine x plus sine x plus three, ये ब्रैकेट में है। तो सर ने बताया था कि अगर यहां पे x है तो साइन के साथ सिर्फ x होना चाहिए, तब हम लोग cos x लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसका डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, तो उसमें आता है चेन रूल का यूज। तो चेन रूल होता क्या है वो मैंने सिखाऊंगा, कैसे निकालते हैं एकदम बेहतरीन तरीके से समझाता हूं। मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, अगर यहाँ पे सिर्फ हम, हमको पता होता, मान लो कि अगर d बाई डी एक्स है, यहाँ पे sin x है, तो उसका डिफरेंशिएशन हमको पता होता cos x, लेकिन यहाँ पे तो x प्लस थ्री लिखा है, ठीक है, तो यहाँ तो हम नहीं कर सकते हैं डिफरेंशिएशन। तो मैं क्या करूंगा कि यहाँ पे साइन के साथ सिर्फ x बनाने के लिए ये जो पूरी वाली क्वांटिटी है उसको कैपिटल X मान लूंगा, और जैसे ही कैपिटल X उसको मानेंगे तो इस स्मॉल x को भी कैपिटल X मान लूंगा। तो ये तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, साइड में लिख लो, कैपिटल X को क्या माने हो, x प्लस थ्री माने हो, ठीक है ना, इसको लिख लो, ठीक है। अच्छा तो तुम्हारे पास क्या हुआ, इसको जब कैपिटल X मान लिए तो इसको कैसे लिख सकते हो, d by d x of, method सीखते जाना और नोट करते जाना भाई। D by d x इसको कैपिटल X से रिप्लेस कर दो और साइन, और ये तुम्हारा क्या हो गया, कैपिटल X हो गया। आप इसी को रिप्लेस किए क्योंकि तब अब देखो ये इसकी तरह दिख जा रहा है, क्योंकि स्मॉल x है तो यहां भी स्मॉल x है, तो यहां कैपिटल X है तो यहां भी कैपिटल X है, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, इसका differentiation cos of capital X हो जाएगा। देखो यहाँ पे स्मॉल x है तो यहाँ भी स्मॉल x है, क्या हो जाएगा, कॉस ऑफ कैपिटल X हो जाएगा, ठीक है। अब तुम जिसको माने हो, मतलब किसको माने हो, इसको माने हो, देखो x प्लस थ्री मान, x प्लस थ्री को माने हो, क्या करो उसके बाद फिर यहां पे लिखो d by small of d x। देखो अब जो यहां पे था पहले वही लिख दो यहां, फिर जिसको माने हो उसका डिफरेंशिएशन करो, मतलब x प्लस थ्री को माने थे तो इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। उसके बाद क्या करो, पहले डिफरेंशिएशन कर लो, तो ये cos of कैपिटल X है, यहाँ स्मॉल x मत लिख देना, और इसका डिफरेंशिएशन कर सकते हो क्या, हाँ सर कर सकते हैं, कैसे, d by d x of x plus three, तो ये दो अलग अलग टर्म है, प्लस से सेपरेटेड है, तो इसको d by d x of x plus d by d x of three लिख सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये कांस्टेंट है तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो हो गया, ठीक है ना, इसका डिफरेंशिएशन कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है ना, इसका डिफरेंशिएशन वन हो गया। देखो ये x का पावर वन है, तो इसका डिफरेंशिएशन कितना होगा, n x n minus one, तो उसके हिसाब से कितना हो जाएगा, वन इंटू एक्स और वन माइनस वन, और वन माइनस वन मतलब एक्स का पावर जीरो, और एक्स का पावर जीरो कितना होता है, वन होता है। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। तो ये cos x into cos x into one हो जाएगा तुम्हारे पास, ठीक है। अब जो x की वैल्यू माने थे लास्ट में रख दो, तो x की वैल्यू क्या माने थे, x प्लस थ्री, ये हो, ये हो गया इसका डिफरेंशिएशन। ये होता है इसका रूल। कब लगाते हैं चेन रूल समझ में आ गया? जब यहां पर स्मॉल एक्स और यहां पे स्मॉल एक्स ना दिखे, कुछ और दिख जाए तो समझ जाना कि तुमको चेन रूल लगाना है। तो सबसे पहला मेथड क्या है चेन रूल का? चेन रूल का सबसे पहला मेथड है कि अगर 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 तुमको कैपिटल एक्स मान लेना है, अगर तुमको अगर d बाई डी एक्स में यहां पे x और यहां पे x वाले टर्म्स ना दिखे तो, मतलब डायरेक्ट फॉर्मूला आपको ना दिखे तो, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, फिर कैपिटल एक्स मान के सबसे पहले डिफरेंशिएट करना है, किसके रेस्पेक्ट में, एक्स के रेस्पेक्ट में। अरे भाई जैसे मैं एग्जांपल समझाया हूं ना वैसे ही बस समझ लो, सुनते जाओ, अपने लैंग्वेज में लिख लेना, ठीक है, वो ज्यादा आपको समझ में आएगा। देखो दूसरा एग्जांपल ले लेता हूं, हाँ चलो, जैसे मान लो तुम्हारे पास दिया है y is equal to x plus three का होल स्क्वायर। मैं तुमसे बोल रहा हूं कि बताओ dy by D x क्या होगा, तो आप बोलोगे सर d के साथ ऊपर में जो भी y आता है उससे कुछ ना कुछ वैल्यू गिवन होती है, सबसे पहले उसके जगह पुट करते हैं। तो पुट करो d by d x of, ठीक है, x प्लस थ्री का होल स्क्वायर। सर ये x का पावर n की तरह दिख रहा है हमें, अरे भाई नहीं दिख रहा है, यहाँ x का पावर n के साथ प्लस माइनस कुछ नहीं था, लेकिन यहाँ पे प्लस दिख रहा है भाई साहब। तो तुम थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अगर जो x प्लस थ्री है उसको कैपिटल X मान लोगे तो इसको कैपिटल X मान लोगे, मतलब x प्लस थ्री को अगर कैपिटल X मान लोगे तो ये क्या x का स्क्वायर की तरह दिखेगा? बिल्कुल हाँ। तो वो क्या इसकी तरह दिखेगा? बिल्कुल हाँ। तो हम इसको कैपिटल X मान लेते हैं। अब जैसे ही इसको कैपिटल X माने तो यहाँ पे बस टू बचा, और अगर इसको कैपिटल X मान लिए तो जो नीचे में स्मॉल एक्स होता है उसको भी कैपिटल X मान लेते हैं। अभी सर ने बताया, हम तो सर अपने खुली कानों से सुन चुके। अब सर हमको इसका डिफरेंशिएशन पता है, यहां भी कैपिटल एक्स है, यहां भी कैपिटल एक्स है, बस कंडीशन क्या होती है, यहां पे जो भी हो वहां ये होना चाहिए। तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, n x n minus one होता है। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। चलो तो इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, इसका डिफरेंशिएशन कितना होगा, देखो टू का पावर एक्स हो जाएगा। बात आई समझ में? देखो इसके हिसाब से टू का पावर एक्स हो जाएगा इसका डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो सर इसका डिफरेंशिएशन किए तो हमारा क्या आ गया, d by d x, x का square is equal to two x आ गया, इसका डिफरेंशिएशन आ गया। अब इसके बाद सर ने क्या बोला था कि जिसको माने हो उसको स्मॉल x के साथ डिफ्रेंशिएट करो। तो किसको माने हो, माने हो x प्लस थ्री को, तो x प्लस थ्री को डिफ्रेंशिएट करो किसके साथ, जो ओरिजिनल में यहाँ पे स्मॉल x लिखा हुआ था, d बाई डी एक्स के साथ। बात आई समझ में? तो ये तुम्हारा कितना होगा टू एक्स। अब d by d x of x plus three को आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो आराम से, अभी मैं बहुत सारे रूल्स सिखा चुका हूं। इसको क्या लिख सकते हो, d by d x of x plus d by d x of three. ये कांस्टेंट है तो इसका डिफ्रेंशिएशन जीरो, इसका डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा, ठीक है। ये हो जाएगा तुम्हारा d by two into x into इसका डिफ्रेंशिएशन कितना आ गया, देखो वन आ गया। अब लास्ट में सर ने क्या बोला था कि x की वैल्यू रख दो, ये कितना हो जाएगा two into x plus three, क्योंकि कैपिटल एक्स की वैल्यू क्या है तुम्हारे पास x प्लस थ्री है। बात आई समझ में? हाँ सर बात आ गई समझ में। हाँ सर बात आ गई समझ में सर, इतना बढ़िया से समझाए हो सर तो मजा तो आएगा ना सर। देखो अब मान लो भाई साहब, मान लो तुम्हारे पास दिया हुआ है y is equal to x square into p दिया हुआ है, तुमको dy by d x find करना है। और जो यहाँ पे p है ना वो क्या है, एक वेरिएबल नहीं है, मतलब कोई कांस्टेंट नहीं है, कोई नंबर नहीं है यहाँ पर। तो सबसे पहला रूल क्या होता था, सबसे पहला रूल होता था y के जगह जो वैल्यू गिवन है वो रखो, लो रख दिए सर। <coughs> अब देखो यहाँ पे दो टर्म्स है, एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे p है, दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो दोनों टर्म्स अगर मल्टीप्लाई हो रहे होते हैं तो सर हमें याद आ गया कि प्रोडक्ट रूल लगाना है, और प्यार मोहब्बत तो प्रेम से सर हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लगाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले एक्स स्क्वायर लिख लो और यहाँ पे पी लिख लिए, पी लिख लिए, चलो एक्स स्क्वायर पी लिख लिए। फिर क्या बोल करना था सर, अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर आया तो फिर क्या लिखेंगे, यहाँ पे जो टर्म बच गया उसका डिफरेंशिएशन, मतलब d by d x of p, फिर बीच में प्लस लगा देते हैं। यहाँ पे p लिखे तो जो टर्म बच गया जो इसके साथ था, कौन सा टर्म बच गया, p लिख दिया तो एक्स स्क्वायर बच गया, तो d of d x of x square लिख दिया, हो गया तुम्हारा। तो एक्स स्क्वायर इंटू p का कोई तुमको कुछ पता है का डिफरेंशिएशन नहीं पता है, बोलोगे सर आपने तो बोला था कि p का पावर n भी हो तो इसका n p n minus one हो जाता है। कब हो जाता है, जब मैंने बताया था d by d x x का पावर n, अगर यहां x हो तब यहां भी x होना चाहिए, तब इसका डिफरेंशिएशन क्या होगा, n x n minus one होगा। मान लो d और p का पावर n, ये तुम्हारा p का power n p n minus one तब होना चाहिए जब यहाँ पे d p होगा, यहां भी p है और यहां भी p है, तब होगा, तब इस x को आप सिंपली p से रिप्लेस कर सकते हो, ठीक है। बात आई, बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में, ठीक है। तो इसको सिंपली dp बाई डी एक्स ही लिख दोगे और कुछ भी नहीं लिखोगे, प्लस p, अब यहां भी x है और यहां भी x है, तो ये x का पावर n के फॉर्म है, तो इसका डिफरेंशिएशन निकालो अपने से, अब लिख के लिखाना, लिख के ए, मतलब निकालना, तो ये तुम्हारा कितना आ जाएगा, टू एक्स आ जाएगा। तो ये इसका पूरा डिफरेंशिएशन है।
बात आई समझ में? हाँ सर बात आ गई समझ में। अब देखो मान लो तुम्हारे पास दूसरा कोई क्वेश्चन दिया हुआ है p is equal to y square, ठीक है। अब तुमको मान लो निकालना है dp बाई dx, तो सर ने क्या बताया था, ऊपर में d के साथ जो भी आएगा उसकी सबसे पहले वैल्यू गिवन हो, तो इसके साथ क्या आया है, p आया है, तो इसकी वैल्यू गिवन है। देखो y स्क्वायर लिख लिए, d by dx of y square लिख लिया। अब इसका डिफ्रेंसिएशन 2y हो जाएगा? नहीं, इसका डिफ्रेंसिएशन 2y नहीं होगा। क्यों? क्योंकि सर ने बताया था कि x का पर n के फॉर्म में तो दिख रहा है, लेकिन यहां अगर x है तो यहां भी x होना चाहिए, यहां अगर y है तो यहां भी y होना चाहिए, यहां अगर p है तब यहां भी p होना चाहिए, तब ये तुम फॉर्मूला लगा सकते हो। लेकिन यहां तो x है, यहां तो y है, तब हम कैसे करेंगे सर, तब इसको हम फॉर्मूला में कैसे एडजस्ट करेंगे? लगाओ यहां पे चेन रूल, लगाओ यहां पे chain rule, d by d x, क्या है भाई, d by d x of y square. अगर इस y को मैं कैपिटल X मान लेता हूं तो जैसे ही जिसको मानते हैं इस स्मॉल x को क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। सर ने बताया था, तो y को रिप्लेस कर दिया तो ये कैपिटल X स्क्वायर हो गया। अब यहां पे x है और यहां भी x है, तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, 2 इंटू कैपिटल X हो जाएगा। जैसे ही इसका डिफरेंशिएशन कर लिए, सर ने बोला था यहां पे मल्टीप्लाई करेंगे और फिर d बाई क्या लिखेंगे, यहां पर जो नीचे वाला ओरिजिनली टर्म था dx लिखेंगे, फिर जिसको माने हैं उसको डिफरेंशिएट करेंगे। किसको माने हो, y को माने हो, यहां सिंपली y लिख देते हैं। ये तुम्हारा कितना हो गया, 2 into capital X into d y by d x हो गया। अब हमको पता है यहाँ पे y है और यहाँ पर x है, तो इसका डिफरेंशिएशन तो पता नहीं है, तो ये dy by D x यहाँ पे सिंपली छोड़ देंगे। अब लास्ट में क्या करेंगे, कैपिटल X की वैल्यू रख देंगे। तो कैपिटल X की वैल्यू रखो, कैपिटल X की वैल्यू रखोगे तो यहाँ कैपिटल X क्या माने थे, y माने थे, तो ये कितना हो गया, two y into d y by d x. बात आ गई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। ज्यादा डिफरेंशिएशन से डरने की जरूरत नहीं है, जितना मैं बस एग्जांपल करवा रहा हूं, जितने कॉन्सेप्ट बता रहा हूं उसका बस उतने ही बोल बोल के चार चार बार आप कॉपी में ईमानदारी से कर लेना, कहीं नहीं फंसोगे, यकीन मानो, सर पे भरोसा रखो। सर चेन रूल हमको समझ में आ गया, सर हमको चेन रूल समझ में आ गया, सर चेन रूल समझ में आ गया, सर चेन रूल समझ में आ गया सर। अब चलो एक क्वेश्चन और लेते हैं, y is equal to one by two x plus one का होल स्क्वायर, इसको तुमको डिफ्रेंशिएट करना है, dy by dx। बोलो कि बाप रे बाप ई क्या आ गया सर, तुमको पता होना चाहिए एक रूल एक्सपोनेंट्स एंड पावर से पढ़े भी होगे कि अगर तुम्हारे पास वन बाई एक्स का पावर एन गिवन हो और इस एक्स का पावर एन को न्यूमरेटर में लाना हो तो ये यहाँ पे इसका जो पावर जो है ना बस वो माइनस हो जाता है। तो अगर मुझे इसको दूसरी तरीके से लिखना हो तो इस पूरे टर्म को बस सिंप्लीफाई कर रहा हूं, अभी तो डिफ्रेंशिएट कर ही नहीं रहा हूं। पूरे टर्म को अगर ऊपर लाना है तो ऊपर हम लोग लिख देंगे और फिर सर ने बताया जो भी पावर होगा उसका बस माइनस लिख देंगे। यहाँ पावर टू है तो इसका माइनस लिख देंगे, माइनस टू। सर बात आ गई समझ, ठीक है। तो ये बना क्या, y is equal to two x plus one minus two बन गया, ठीक है, माइनस टू बन गया। अब सर ने बताया था d के साथ जो भी आएगा न्यूमरेटर में उसकी वैल्यू रख दो, तो ये आया तुम्हारे पास d by d x of two x plus one का पावर माइनस टू। बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ, बात आई समझ में? हाँ सर बात आई समझ में। अब सर आपने बोला था कि हमको x का पावर n और d बाई डी एक्स हो तब जाके ये n x n minus one होता है। तो यहाँ पे x है तो यहाँ भी x होना चाहिए, कोई प्लस माइनस में नहीं होना चाहिए। यहाँ x है तो यहाँ पर पूरा x दिख रहा है क्या? नहीं, यहाँ प्लस माइनस आया हुआ है। तो सबसे पहले इसको x का पावर n में कन्वर्ट करना होगा। क्या करना होगा? X का पावर n में कन्वर्ट होगा। मतलब आप ये देखोगे कि अगर फॉर्मूला का टाइप जो मैंने तुम्हें याद करवाया है, अगर उस फॉर्मूले से हटकर अगर कोई भी एक्सप्रेशन आ रहा है तो मैं उसको कोशिश कर रहा हूं कि कुछ मान कर मैं उस फॉर्मूले की तरह उसको लिख सकूं। लिख लेना जब मैं जो बोला हूं, सुनना दोबारा। मतलब कि मैं चेन रूल वहां पे लगा रहा हूं कि मैंने जो बेसिक फॉर्मूले याद करवाए हैं साइन एक्स के, कॉस एक्स के, एक्स का पावर एन के, टेन एक्स के, अगर वो फॉर्मूला हमको डायरेक्ट नहीं दिख रहा है तो मैं क्या कोशिश कर रहा हूं कि मैं कुछ मान के उस फॉर्मूले की तरह मैं कन्वर्ट कर दूं। जैसे मान लो यहां अगर तुम टू एक्स प्लस वन को कैपिटल एक्स मान लेते हो तो जैसे ही कैपिटल एक्स मानोगे तो सर ने क्या बताया था, ये जो स्मॉल एक्स है उसको भी कैपिटल एक्स लिख देना। ये तुम्हारा आ जाएगा d by d x capital X और टू एक्स प्लस वन को कैपिटल एक्स मान लिए और पावर तो रहेगा ही माइनस टू। तो आप देखो इसकी तरह दिख रहा है, यहां भी एक्स है, यहां भी एक्स है, कुछ प्लस माइनस में नहीं है। एन क्या होता था यहाँ पे, एक इंटीजर होता था, कोई भी इंटीजर होता था यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पे integer minus one minus two भी तो होते हैं, ठीक है। तो ये इसका डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन करो तो ये हो जाएगा जो एन है वो मल्टीप्लाई हो जाता है, तो माइनस टू यहाँ पे पहले मल्टीप्लाई हो जाएगा इन टू एक्स, देखो फिर एन माइनस वन, तो ये कितना हो जाएगा माइनस टू है और फिर यहाँ माइनस वन करेंगे, ठीक है। फिर सर ने बोला था कि जो ओरिजिनली लिखा हुआ है यहाँ पे dx वो कर दो मल्टीप्लीकेशन, तो d बाई डी एक्स लिख दिए, ठीक है। फिर मैं क्या करूंगा, फिर मैं क्या करूंगा, जिसको माने हैं उसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो किसको माने हैं, टू एक्स प्लस वन को माने हैं, तो टू एक्स प्लस वन हो गया यहाँ, ठीक है। ये कितना हुआ देखो, माइनस टू x का power minus two minus one मतलब माइनस थ्री, तो x का पावर माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। इनटू में क्या है, d of d x of two x plus one, तो इसको तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो भाई, d by d x of two x plus one. इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो यहाँ पे अलग अलग टर्म्स हैं, प्लस या सेपरेटेड है, तो d by d x of two x plus d by d x of one, इसका डिफ्रेंसिएशन तो जीरो हो जाएगा, इसका डिफ्रेंसिएशन कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। ये तुम्हारा इंटू हो जाएगा टू, इंटू टू हो जाएगा, तो ये तुम्हारा कितना हो गया, minus two into capital X. Capital X क्या माने हो, लास्ट में क्या बोला था कि कैपिटल एक्स की वैल्यू रख देना। कैपिटल एक्स क्या माने हो भाई साहब, कैपिटल एक्स माने हो, कहा गया भाई साहब, कैपिटल एक्स माने हो तुम टू एक्स प्लस वन को यहां पर रहा, यहां रख दो टू एक्स प्लस वन का पावर माइनस थ्री, और ये टू और टू मल्टीप्लाई होकर फोर हो जाएगा, तो यहाँ पे फोर लिख दो, ये हो जाएगा इसका डिफ्रेंसिएशन। अगर इतना डिफ्रेंसिएशन सीख गया ना भाई साहब तो कहीं नहीं फंसोगे NEET में। बात आई समझ में? होप कि मैंने बहुत आसान, आसान तरीके से आपको समझाया है, इतने आसान तरीके से आपको कोई भी नहीं समझाएगा, ठीक है। चलो अब देखो, अब समझो स्लोप का मतलब, स्लोप का मतलब समझो कि स्लोप क्या होता है। स्लोप का मतलब क्या होता है, देखो स्लोप का मतलब होता है dy by D x. क्या होता है, dy by D x, मतलब जो डिफरेंशिएशन होता है वही स्लोप होता है। बिल्कुल, जैसे मान लो तुम्हारे पास अगर कोई कर्व होता है, मान लो तुम्हारे पास कोई कर्व होता है, x होता है और तुम्हारे पास y होता है, ठीक है, x होता है तुम्हारे पास y होता है, तो तुम्हारे पास y एक्सिस पे क्या है, ये है, x एक्सिस के पास तुम्हारे पास क्या है, ये है। तो अगर तुम dy by D x अगर बोल दोगे तो इसका मतलब क्या होता है, स्लोप होता है। क्या होता है इसका मतलब, स्लोप होता है। और स्लोप को एक और चीज बोलते हैं tan थीटा, मतलब अगर आप tan थीटा बोलो, स्लोप बोलो या फिर dy by D x बोलो, सबका मतलब क्या सेम होता है सर, बिल्कुल झमाझम करके सेम होता है सर। थोड़ा सा और समझाओ, मजा आ रहा है सर। देखो मान लो कोई भी कर्व दिया है ऐसे करके, मैं बोलूं कि इस पॉइंट पे तुम टेंजेंट ड्रॉ करो, क्या ड्रॉ करो, टेंजेंट ड्रॉ करो। तो टेंजेंट एक ऐसा लाइन होता है ना जो कि उस पॉइंट को टच करते हुए गुजरता है, लिख लेना। टेंजेंट ऐसा कोई पॉइंट होता है ना जो कि उसको टच करते हुए गुजरता है, उस पॉइंट को टच करते हुए गुजरता है। टेंजेंट एक ऐसा लाइन होता है जो उस पॉइंट को टच करते हुए गुजरता है। तो इस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करना है तो टेंजेंट तुम्हारा ये होगा। अब ये जो टेंजेंट है, यहां पे एक इस पॉइंट पे क्या करो, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो। कि क्या ड्रॉ करो, हॉरिजॉन्टल लाइन। हॉरिजॉन्टल मतलब क्या, एक्स एक्सिस के पैरेलल। तो एक्स एक्सिस के पैरेलल ड्रॉ किए। इसके साथ मान लो वो एंगल थीटा बना रहा है, क्या बना रहा है, वो एंगल थीटा बना रहा है। तो इसका जो टैन होगा, इसका जो टैन थीटा होगा वो क्या कहलाता है, स्लोप कहलाता है। क्या कहलाता है, स्लोप कहलाता है। तो आप टैन थीटा की वैल्यू निकालो, चाहे dy by D x की वैल्यू निकालो, उसको दोनों को क्या बोलते हैं, स्लोप बोलते हैं। लिख लेना भाई साहब, लिख लेना भाई साहब, एक एक चीज जो बोल रहा हूं मुंह से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम बारीकी से एकदम खोद खोद के नोट्स बनाओ, ठीक है। हमको बात समझ में आती है सर। तो dy by dx का मतलब क्या होता है सर? स्लोप भी होता है, ठीक है। आप एक चीज यहाँ पे गौर करना कि यहाँ y एक्सिस पे जो है ना वो हमेशा ऊपर रहेगा और जो x एक्सिस पे है ना वो हमेशा नीचे रहेगा। जैसे मैं मा, मा, मान लो कि बोलूं कि तुम्हारे पास कुछ ऐसा ग्राफ है, ये तुम्हारे पास x है और ये तुम्हारे पास t है, मतलब ये तुम्हारे पास x है और ये तुम्हारे पास t है, तो बताओ यहां पर कैसे दिखाएंगे स्लोप को डिफरेंशिएशन के टर्म्स में? तो सर ने बताया था कि ऊपर में y एक्सिस पर जो लिखा वो लिखना, तो d और d तो लिखना ही है, तो d और d तो लिखना ही है, d और d तो लिखना ही है। तो y एक्सिस पे क्या है देखो, y एक्सिस के जगह यहाँ पे x लिखा हुआ है, तो यहां पर x लिख दो, ठीक है। X एक्सिस पे यहाँ पे x लिखा है, यहाँ पे x एक्सिस की जगह क्या लिखा हुआ है, t लिखा हुआ है, तो यहाँ पे t लिख दो। तो dx बाई dt जो होगा यहाँ पे क्या देगा, स्लोप देगा। क्या देगा, स्लोप देगा। क्या देगा, स्लोप देगा। बात आ गई समझ में? हाँ सर बात समझ में आ गई, बात समझ में सर आ गई, बात समझ में सर आ गई। अब देखो जैसे मैं मान लो कि तुम्हारा एक एग्जांपल देता हूं कि y is equal to x square plus two, बताओ कि इसकी स्लोप की वैल्यू क्या आएगी किसी पॉइंट पर, और वो जो पॉइंट है वो थ्री कॉमा टू है। क्या है पॉइंट तुम्हारा, थ्री कॉमा टू है तुम्हारे पास, ठीक है। तो देखो थ्री कॉमा टू का मतलब क्या होता है कि जो पहले लिखा होता है वो x की वैल्यू होती है और कॉमा के जो बाद लिखा होता है वो y की वैल्यू होती है। सब कुछ लिखते जाना, एकदम स्मार्ट तरीके से पढ़ाऊंगा भाई, मजा आ जाएगा, कुछ भी बोझ नहीं लगेगा। तो सर ने बताया था सबसे पहले तो स्लोप फाइंड करना है, तो पहले यहाँ पे y और अगर x दिख रहा है तो ऐसे अगर दिख रहा हो तो स्लोप क्या बोलते हैं, dy by dx को बोलते हैं। तो dy by dx फाइंड करो तो dy by dx देखो यहाँ पे कितना आ जाएगा, dy by dx यहाँ पे आ जाएगा 2x आ जाएगा। तो ये हो गया तुम्हारा स्लोप, ये हो गया स्लोप। और स्लोप किस पॉइंट पे फाइंड करना है, थ्री कॉमा टू पे, ठीक है। तो इसकी तुम वैल्यू निकाल सकते हो, हाँ सर वैल्यू निकाल सकते हैं, क्योंकि इस पॉइंट पे देखो x की वैल्यू तुम्हारे पास थ्री है और y की वैल्यू टू है तुम्हारे पास, तो x की वैल्यू यहाँ पे क्या रख दो तुम्हारे पास, थ्री रख दो, तो टू इंटू थ्री तुम्हारे पास कितना हो गया, सिक्स हो गया। तो आप स्लोप की वैल्यू इस पॉइंट पे कितनी आई, सिक्स आई। तो इसको आप dy by dx बोलो या फिर tan थीटा बोलो, दोनों का मतलब तुम्हारा सेम ही हो गया। बात समझ में आई सर? ये पॉइंट पे क्यों स्लोप फाइंड करवा रहे हो? क्योंकि मैंने अभी तुम्हें बताया देखो कि पहले तुम टेंजेंट ड्रॉ करोगे, पहले तुम टेंजेंट ड्रॉ करोगे किसी पॉइंट पे ही ना ड्रॉ करोगे, तो किसी पॉइंट पे जब टेंजेंट ड्रॉ करोगे तभी ना स्लोप डिफाइंड होगा, क्योंकि वो जो लाइन जो ड्रॉ करते हो वो हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ जितना एंगल थीटा बनाता है उसका जो tan थीटा है वो स्लोप कहलाता है। तो सबसे पहले तो पॉइंट बताना होगा ना कि किस पॉइंट पे आप ड्रॉ कर रहे हो, किस पॉइंट पे आप स्लोप निकालना चाहते हो। इसलिए मैं बोला कि बताओ कि इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे स्लोप कितना होगा। बात आई समझ में? हाँ सर बात आ गई समझ में, ठीक है। जैसे देखो मैं बोलूं कि इस पॉइंट पे स्लोप निकालो, देखो इस पॉइंट पे स्लोप निकालो, तो इस पे सबसे पहले टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, उसके बाद हॉरिजॉन्टल लाइन के साथ देखेंगे कितना एंगल ये बना रहा है। देखो ये थीटा अलग आएगा, ये थीटा तुम्हारा अलग आएगा। तो पॉइंट पहले बताना जरूरी है कि किस पॉइंट पे तुमको स्लोप निकालना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे स्लोप तुमको बताया कि किस पॉइंट पे तुमको निकालना है। तो बस इतना समझना था भाई साहब, इतना समझना था भाई साहब कि dy by dx का मतलब तुम्हारा स्लोप ही होता है। क्या होता है? dy by dx का मतलब स्लोप ही होता है। और अगर y और x की जगह अगर कुछ और लिख दिया तो हम लोग कैसे लिखेंगे? जैसे मान लो तुम्हारे पास ऐसे करके कुछ दे दिया, मान लो यहाँ पे तुम्हारे पास v दे दिया, यहाँ पर t दे दिया। अब बताओ कि किस किस चीज का डिफरेंशिएशन करेंगे ताकि तुमको स्लोप मिल जाए। तो सर ने बताया था कि पहले d बाई डी लिख लो, आंख बंद करके लिख लिए सर। फिर y एक्सिस पे जो आएगा वो ऊपर होगा, तो y एक्सिस पे क्या आया है? v आया है, ठीक है ना। और z x, sorry, x axis पे क्या आया है? X एक्सिस पे यहाँ पे t आया, तो यहाँ पे लिख लिख दी। तो dv बाई dt जो होगा वो इस केस में क्या होगा? स्लोप होगा, स्लोप का काम करेगा। मतलब vt ग्राफ में स्लोप क्या देगा? dv बाई dt देगा, dv बाई dt देगा, dv बाई dt देगा, क्या देगा? dv बाई dt देगा। बात समझ में आई? हाँ सर बात समझ में आ गई, हाँ सर बात समझ में आ गई, हाँ सर बात समझ में आ गई, ठीक है बात समझ में आ गई। तो इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। अब देखो dy by dx का मतलब थोड़ा सा और समझो। D मतलब इसको तुम क्या लिख सकते हो, इसको तुम लोग y2 minus y one by x two minus x one भी लिख सकते हो, अगर तुम्हारे पास दो पॉइंट दिए हो तो। मान लो तुम्हारे पास दो पॉइंट गिवन हो, x one comma y one और x two comma y two. अरे भाई साहब कहने का मतलब क्या हुआ, कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर तुम्हारे पास एक लाइन हो, ये लाइन के लिए डिफाइंड है, याद रखना एक लाइन के लिए डिफाइंड है, एक लाइन के लिए तुम्हारे पास डिफाइंड है। अगर तुम्हारे पास एक लाइन दी हो, इस पे कोई पॉइंट है मान लो टू कॉमा थ्री और ये है तुम्हारे पास फोर कॉमा सिक्स सपोज करो, और तुमको बताना है कि इस लाइन का स्लोप कितना होगा, इस लाइन का स्लोप कितना होगा। मतलब ये देखो तुम्हारे पास y है और ये तुम्हारे पास x है, मतलब dy by dx तुम्हारे पास कितना होगा, या फिर बोल लो स्लोप कितना होगा, क्योंकि उसी को तो स्लोप बोलते हैं। तो देखो ये अगर तुम्हारा x1, y1 पॉइंट है और ये तुम्हारा x2, y2 पॉइंट है, तो स्लोप कैसे निकालेंगे? स्लोप इस फॉर्मूले से निकालेंगे। मतलब तुम्हारा स्लोप क्या हो जाएगा, y2 माइनस वाई वन। तो ये तुम्हारा x1 होता है, ये ये x1 है, ये y1 है, ये x2 और ये y2 है। तो y2 माइनस वाई वन मतलब 6 माइनस थ्री बाई फोर माइनस टू, तो ये तुम्हारा जो वैल्यू आएगा कितना आएगा, देखो तुम्हारे पास सिक्स माइनस थ्री थ्री आ जाएगा, फोर माइनस टू तुम्हारे पास टू आ जाएगा। ये तुम्हारी किसकी वैल्यू आएगी, स्लोप की वैल्यू आएगी। भाई साहब लिख लेना, जो जो बता रहा हूं बस उतना इंपॉर्टेंट है, कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं, इसको ही पढ़ के बस आप 170 प्लस टारगेट कर सकते हो, 180 प्लस 180 में से। लेकिन बस इतना याद रखना कि आपको प्रैक्टिस करनी है, सिर्फ लेक्चर देखने से नहीं होगा, बार बार रिवाइज करना ही करना है। तो ये हो गया तुम्हारा डिफरेंशिएशन पूरा कंप्लीट। डिफरेंशिएशन में बस जो बोला हूं और जितने एग्जाम्पल मैं करवाया हूं उसको क्या कर लेना, अच्छे से रिवाइज कर लेना। क्या कर लेना, अच्छे से रिवाइज कर लेना।
इतना काफी है, इससे कुछ भी ज्यादा आपको नहीं करना है। बस जो जो बोला हूं ध्यान से सुन लेना, उसको अपने लैंग्वेज में लिख लेना, जो जो हिंदी में बताया हूं कि बहुत इंपॉर्टेंट है उसको लिख लेना, मजेदार नोट्स बन जाएगा, मजा आ जाएगा भाई। फिजिक्स आसान होगी, लेकिन वक्त के साथ साथ हिम, हिम, हिम्मत मत हारना। अब डिफ्रेंसिएशन पढ़ा दिया तो अब अगला लेक्चर होगा इंटीग्रेशन पे, उसके बाद फिर मैं क्या करूंगा, उसके बाद मैं मोशन इन स्ट्रेट लाइन पे दोबारा से आ जाऊंगा, क्योंकि डिफ्रेंसिएशन और इंटीग्रेशन मैं एक साथ भी पढ़ा सकता था, लेकिन बहुत घिचपिच हो जाएगा फिर आप फिर आप माथा पीट लोगे, इसलिए इंटीग्रेशन को अलग लेक्चर में करते हैं, ठीक है। फिर हिम्मत मत हारना, जितना भी पढ़ाया हूं अच्छे से नोट्स बना लेना और रिवाइज कर लेना, जितने भी क्वेश्चन मैं करवाया हूं उसको क्या करना, तीन से चार बार रिवाइज कर लेना दोबारा खुद से कॉपी पेन को यूज करके, ठीक है। फिर टाटा, टेक केयर, बाय, अगले अगले लेक्चर में मिलते हैं, ठीक है, तब तक अपना ध्यान रखो।